Friends, welcome to Learning English with yuvraj YouTube channel. आपका Learning English with yuvraj YouTube channel में स्वागत है। Friends, today's our topic is chapter 9, The Living Organisms Characteristics and Habitats. आज का हमारा टॉपिक है chapter 9, The Living Organisms Characteristics and Habitats, means जीवित जीवों की विशेषताएं और उनके आवास। आवास मीन्स रहने की जगह। Paheli and Boojho went on vacation to many places of interest. Means Paheli और बूझो एक वैकेशन पर चले गए, मीन्स छुट्टियों पर चले गए, बहुत सी जगह, बहुत सी जगह पर चले गए जहाँ पर उन्हें आनंद आया या फिर आनंदीदा जगह पर चले गए। One such trip took them to the river Ganga in Rishikesh. ऐसी ही एक ट्रिप यात्रा उन्हें रिवर गंगा ऋषिकेश में, मीन्स गंगा नदी के पास ले गई। They climbed the mountains of the Himalayas where it was very cold. वे पर्वत पर चढ़ गए हिमालयाज के, मीन्स हिमालय के पर्वत पर चढ़ गए जहाँ पर बहुत ठंड थी। They saw many kinds of trees on these mountains, oaks, pines and deodars, very different from the ones near their home on the plant plains. उन्होंने बहुत तरह के पेड़ देखे इन्हीं पर, इन्हीं माउंटेन्स पर, इन्हीं पर्वत पर, जैसे कि ओक देव और देवदार के पेड़ जो कि बहुत अलग थे उनके घर के जो प्लेन्स थे उन पर जो पेड़ उगे थे उनसे। इन येट अनदर ट्रिप, इसी तरह दूसरी ट्रिप पर, दूसरी यात्रा पर, they travelled to Rajasthan and moved on camels through the hot desert. उन्होंने यात्रा की राजस्थान की और वे आगे बढ़ गए कैमल्स पर, ऊँट पर, गर्म रेगिस्तान से। They collected different kinds of cactus plants. उन्होंने कलेक्ट किए, इकट्ठे किए अलग अलग तरह के कैक्टस के पौधे। फ्रॉम दिस ट्रिप, इस ट्रिप से, इस यात्रा से। फाइनली, अंततः, they went on a trip to Puri and visited the sea beach. वे चली गई एक ट्रिप पर, एक यात्रा पर पुरी की तरफ। डॉटेड विद कैजुरीना ट्रीज, उन्होंने देखे कैजुरीना ट्रीज के साथ, कैजुरीना पेड़ के साथ। कैजुरीना पेड़ वह होता है जिसकी जो शाखाएँ रहती हैं वह पतली रहती हैं और आपस में जुड़ी रहती हैं, उनकी पत्तियाँ घोड़े की पूंछ रहती हैं उस तरह से होती हैं।
While recollecting all the fun that they had on these trips, a thought struck them. Recollecting means वापस इकट्ठे, जितने भी उनके मज़े हैं वापस इकट्ठे कर कर उन्होंने इन these trips means in trips के जो फन है, मज़े हैं, उनको वापस कलेक्ट करके वापस इकट्ठे कर कर उनका जो थॉट है, एक थॉट एक सोच ने उन्हें अटका दिया। All these places were so different from one another. यह सभी प्लेसेस, यह सभी जगह हैं अलग थीं एक दूसरे से। सम वर कोल्ड, कुछ ठंडी थी। Some were some very hot and dry, कुछ गर्म थी और सूखी हुई थी। And some places so humid, और कुछ जगह नमी वाली थी। And yet all of them had many organisms, living creatures of various kinds. और इन सभी में बहुत से ऑर्गेनिजम्स थे, मीन्स जो जीव जंतु हैं, जीवित जीव जंतु हैं, वह बहुत अलग अलग तरह के। They try to think of a place on earth where there may not be any living creatures. उन्होंने कोशिश की सोचने की एक प्लेस के बारे में, एक जगह के बारे में अर्थ पर मीन्स पृथ्वी पर, जहाँ पर कोई भी लिविंग क्रीचर ना हो, जीवित जंतु ना हो। Boojho thought of places near his home. Boojho ने सोचा, बूझो ने जगह सोची उसके घर के आसपास। इनसाइड द हाउस, घर के अंदर। He tried the cupboards, उसने अलमारियाँ देखी। He had thought that there may not be any living organisms here. उसने सोचा कि वहाँ पर कोई भी जीवित जंतु नहीं होगा यहाँ पर। But he found one tiny spider in the cupboard. लेकिन उसने एक छोटी सी स्पाइडर को देखी उस अलमारी में। आउटसाइड द होम टू, घर के बाहर भी। There did not seem to be any place, ऐसी कोई जगह नहीं दिखी। He could think of that did not have living creatures of some kind or the other. किसी भी प्रकार के जीवित प्राणी नहीं थे। Figure 9.1। Paheli started thinking and reading about far away places. Paheli ने सोच पहेली सोचने लगी और उसने पढ़ना शुरू कर दिया बहुत दूर दूर की प्लेसेस मीन्स जगहों के बारे में। She read that people have even found tiny living organisms in the openings of volcanoes.
उसने पढ़ा कि लोगों ने खोजे हैं छोटे छोटे बहुत छोटे छोटे जीवित प्राणी जो कि वॉल्केनोज में थे, खुले ज्वालामुखी में थे। 9.1 Organisms and the surroundings where they live. जीवित प्राणी और चारों ओर की जगह जहाँ पर वह रहते हैं। Another thought that occurred to Paheli and Boojho was about the kinds of living organisms that were present in different locations that they had visited. दूसरा थॉट मीन्स दूसरी सोच आई पहेली और बूझो के दिमाग में जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स मीन्स जो कि जीवित प्राणियों, बहुत से जीवित प्राणियों के प्रकार के बारे में थी जो कि प्रेजेंट थे, उपस्थित थे अलग अलग लोकेशंस पर, अलग अलग जगहों पर जो कि उन्होंने अभी तक घूमी है। The deserts had camels. Desert में मीन्स रेगिस्तान में ऊँट थे। The mountains had goats and yak. जो माउंटेन्स थे मीन्स पर्वत थे, उनके पास गोट्स और याक थे, उनमें बकरियाँ और याक थीं। Puri had some other creatures, crabs on the beach and such a variety of fish being caught by the fisherman at the sea. Puri पर भी कुछ दूसरे क्रीचर्स थे, जी, जीव जंतु थे, जैसे कि क्रैब्स, केकड़े बीच पर और ऐसी ही कुछ वैरायटी फिश की मीन्स मछलियों की जो कि फिशरमैन के द्वारा पकड़ी जा रही थी सी पर, समुद्र पर। फिशरमैन मीन्स मछुआरा। And then there did seem to be some creatures like ants that were present in all these different locations. और तभी ऐसा दिखा गया मीन्स यह दिखा कि कुछ क्रीचर्स, कुछ जीवित जानवर जैसे कि एंट्स, चींटियाँ भी प्रेजेंट थी, उपस्थित थी इन सभी अलग अलग लोकेशंस पर, जगह पर। The kinds of plants found in each of these regions were so different from the plants of the other regions. इस तरह के मीन्स इस प्रकार के पौधे भी ढूंढे गए प्रत्येक रीजन में, प्रत्येक जगह पर। यह अलग थे प्लांट्स पौधे से, अलग रीजन से। मीन्स जो पेड़ पौधे रीजन अलग अलग रीजन में पाए गए वह बहुत अलग थे दूसरे रीजन से, दूसरी जगह से। What about the surroundings? चारों ओर के बारे में क्या?
In these different regions, इन अलग अलग जगहों के चारों ओर के बारे में। वर दे द सेम, क्या वे सेम थे, समान थे? एक्टिविटी वन, गतिविधि एक। Let us start with a forest. चलिए स्टार्ट करते हैं, मीन्स शुरू करते हैं एक फॉरेस्ट के साथ, एक जंगल के साथ। Think of all the plants, animals and objects that can be found there. सोच लीजिए सभी प्लांट के, सभी पौधे के, जानवरों के और ऑब्जेक्ट्स के, वस्तुओं के जो कि वहाँ पर पाई गई। Column 1 of table 9.1 list things, animals and plants found in the other regions that are also shown in the table. List कीजिए, लिस्ट कीजिए उन्हें कॉलम वन में टेबल 9.1 की थिंग्स को, मीन्स वस्तुओं को, वस्तुओं की लिस्ट बनाइए एनिमल्स की, जानवरों की और पौधों की जो कि दूसरे रीजन में पाए जा रहे हैं, मीन्स दूसरे जगहों पर हैं। That are also shown in the table, जो कि टेबल में भी दिखाए गए हैं। You can collect the examples scattered through this chapter to fill table 9.1। आप कलेक्ट कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं या फिर इकट्ठे कर सकते हैं उदाहरणों को जो कि इस चैप्टर में फैले हुए हैं टेबल 9.1 को फिल करने के लिए। Discuss also with your friends, इसे डिस्कस कीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ, मीन्स बातचीत कीजिए आपके दोस्तों के साथ, पेरेंट्स आपके माता पिता के साथ और टीचर्स, टीचर्स के साथ, शिक्षक के साथ। To find more examples to fill the tables. You can also consult many interesting books in libraries that talk of animals, plants and minerals of different regions. आप कंसल्ट कर सकते हैं, मीन्स सलाह ले सकते हैं बहुत सी आनंदीदा बुक्स से, मीन्स किताबों से जो कि आपकी पुस्तकालय में है और बात जिसमें बात की गई हो एनिमल्स, जानवरों के, पौधों की और मिनरल्स की अलग-अलग रीजन के, अलग-अलग जगह के। Try and include many plants, animals and objects, big and small, in each of the columns in this table. Uh, कोशिश कीजिए और इंक्लूड कीजिए मीन्स जोड़िए बहुत से प्लांट्स को, बहुत से, अ, पौधों को, जानवरों को और सामानों को, छोटे और बड़े, प्रत्येक कॉलम में, प्रत्येक एक रो में इस टेबल की। What kind of objects will we find that may not be animals or plants? क्या मीन्स किस तरह के ऑब्जेक्ट, किस तरह के सामान होंगे जो कि हम पाते हैं और जो कि एनिमल्स नहीं होंगे या फिर प्लांट्स नहीं होंगे। Parts of plants like dried leaves और parts of animals like bones. शायद हम प्लांट्स के पार्ट्स मीन्स पौधे के भाग जैसे कि सूखी पत्तियाँ या फिर जानवरों के भाग जैसे कि हड्डियाँ। We may also find different kinds of soils and pebbles. हम पाते हैं अलग अलग तरह के सोइल्स को मीन्स मिट्टी को और पत्थरों को या कंकड़ों को। Water in the oceans may have salts dissolved in it as discussed in chapter five. जो पानी है ओशियन में, समुद्र में या फिर महासागरों में, उनमें सॉल्ट होता है, नमक होता है जो कि घुला रहता है उनमें, जैसा कि हमने चैप्टर फाइव में डिस्कस किया। There could be many more objects, बहुत से ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं। As we go through the chapter keep adding more examples to table nine point one. जैसे हम आगे जाते रहते हैं चैप्टर में, आप ऐड करते रहिए, जोड़ते रहिए ज़्यादा एग्जाम्पल टेबल नाइन पॉइंट वन में। वी हम will discuss the table as we travel through many more interesting places. हम डिस्कस करेंगे मीन्स बातचीत करेंगे टेबल के बारे में, हम जहाँ पर हमने घूमा है बहुत इंटरेस्टिंग प्लेसेस पर, आनंदीदा जगहों पर। Nine point two habitat and adaptation, प्राकृतिक आवास और अनुकूलन। What do you find from the plants and animals listed in activity one? आप क्या पाते हैं ढूंढ कर प्लांट्स को, पौधों को और जानवरों को जो कि आपने एक्टिविटी वन में लिस्ट किए हैं। Did you find a large variety in them? क्या आप बहुत बड़ी प्रजाति पाते हैं उनमें? Look at what you have entered in the column for the desert and the column for the sea in table nine point one. देखिए कि आपने क्या एंटर किया है, क्या लिखा है कॉलम में डेजर्ट के बारे में और कॉलम में सी के बारे में, समुद्र के बारे में और रेगिस्तान के बारे में टेबल नाइन पॉइंट वन में। Did you list very different kind of organisms in these two columns? क्या आपने लिस्ट किया अलग अलग, बहुत अलग अलग तरह के ऑर्गेनिजम्स को, बहुत अलग अलग तरह के जीवित जंतुओं को दो कॉलम में। What are the surroundings like in these two regions?
चारों ओर क्या तरह मीन्स चारों ओर की तरह इन दो रीजन्स में। In the sea plants and animals are surrounded by saline salty water. समुद्र में पौधे और जानवर घिरे रहते हैं सेलीन से मीन्स सॉल्टी पानी से, सॉल्टी नमक वाले पानी में। Most of them use the air dissolved in water. उनमें से बहुत से उपयोग करते हैं हवा को जो कि पानी में घुली रहती है। There is very little water available in the desert. बहुत कम पानी अवेलेबल रहता है, उपस्थित रहता है या फिर मौजूद होता है रेगिस्तान में। It is very hot in the day time and very cold at night in the desert. बहुत बहुत गर्म होता है दिन के समय में और बहुत ठंडा होता है रात के समय में रेगिस्तान में। The animals and plants of the desert live on the desert soil and breathe the air from the surroundings. जानवर और पौधे डेजर्ट के रेगिस्तान के रहते हैं डेजर्ट की सॉइल पर, रेगिस्तान की मिट्टी पर और सांस लेते हैं हवा उनके चारों ओर से। The sea and the desert are very different surroundings and we find very different kind of plants and animals in these two regions. समुद्र और रेगिस्तान चारों ओर का वातावरण रहता है उससे बहुत अलग है और हम पाते हैं बहुत अलग अलग प्लांट्स को, बहुत अलग अलग पौधों को और जानवरों को इन दो जगहों पर। इजंट it, क्या ऐसा नहीं है? Let us look at two very different kind of organisms from the desert and the sea, a camel and a fish. चलिए हम देखते हैं दो बहुत अलग तरह के ऑर्गेनिजम्स को, जीवित जंतुओं को, जो कि डेजर्ट और सी से अलग हैं, जो कि उनमें नहीं रहते हैं, जैसे कि एक कैमल, एक ऊँट और एक मछली। The body structure of a camel helps it to survive in the desert conditions. Camels have long legs which help to keep their bodies away from the heat of the sand. Figure 9.2. Um, जो बॉडी स्ट्रक्चर रहता है, बॉडी की संरचना रहता है, रहती है शरीर की ऊँट के, वह उसे मदद करती है सरवाइव करने में, जीने में डेजर्ट कंडीशंस में। कैमल के पास लंबे लंबे पैर होते हैं, उनकी बॉडीज़ को, उनके शरीर को दूर रखने के लिए हीट से, गर्मी से, सैंड की, रेत की। Figure 9.2. They excrete small amount of urine. Their dung is dry and they do not sweat.
वे निकालते हैं छोटी मात्रा में। यूरिन मीन्स मूत्र, उनका डंग मीन्स उनका गोबर ड्राई होता है, सूखा होता है और वे पस, उनका पसीना नहीं, उनको पसीना नहीं आता। Since camels lose very little water from their bodies, इसलिए जो कैमल्स रहते हैं, ऊँट रहते हैं, वह बहुत कम मात्रा में पानी अपनी शरीर से छोड़ते हैं। They can live for many days without water. वे जी सकते हैं बहुत ज़्यादा दिनों तक बिना पानी के। Let us look at different kinds of fish. चलिए हम देखते हैं बहुत तरह के मीन्स मछली की प्रकार के। Some of these are shown in figure 9.3। इनमें से कुछ 9.3 में दिखाई गई हैं। There are so many kinds of fish. बहुत सी तरह की मछलियाँ हैं। But do you see that they all have something common about their shape? लेकिन क्या आप देखते हैं कि उन सभी के पास कुछ कॉमन है, समान है उनके शेप से, उनके आकार से। All the ones shown here have the streamlined shape that was discussed in chapter 8. उन प्रत्येक के पास स्ट्रीमलाइंड शेप है, मीन्स स्ट्रीमलाइंड शेप दिखाया गया है जो कि हमने चैप्टर 8 में डिस्कस किया था। This shape helps them move inside the water. यह शेप, यह आकार मदद करता है उन्हें पानी के अंदर चलने में या हिलने में। Fish have slippery scales on their bodies. मछली के पास फिसलन भरी परतदार या फिर परत होती है उनके शरीर पर। These scales protect the fish and also help in easy movement through water. यह स्केल, यह परत उन्हें फिश को बचाती है और उन्हें आसान मूवमेंट में मीन्स आसान हलचल में मदद करती है पानी में। We discussed in chapter 8, जो कि हमने चैप्टर 8 में डिस्कस किया था, that fish have flat fins and tails that help to that help them to change direction and keep their body balance in water. जो फिश होती है उसके पास एक फ्लैट फिन्स मीन्स चपटे पंख और पूंछ होती है जो कि उसे मदद करने मदद करती है डायरेक्शन चेंज करने में, डायरेक्शन बदलने में, डायरेक्शन मीन्स दिशा बदलने में और उनकी बॉडी को बैलेंस रखने में पानी में। Gills present in the fish help them to use oxygen dissolved in water. Gills रहते हैं फिश में, गिल्स रहते हैं जो कि उन्हें मदद करते हैं ऑक्सीजन यूज़ करने में, ऑक्सीजन को उपयोग करने में जो कि पानी में खुला रहता है। We seen that the features of a fish help it to live inside water and the features of a camel help it survive in a desert.
हमने देखा कि फीचर्स मीन्स यह विशेषताएँ मछली की मदद करती हैं रहने में पानी के अंदर और विशेषताएँ कैमल की, ऊँट की हेल्प करती हैं, मदद करती हैं सर्वाइव करने में, जीने में, डेजर्ट में, रेगिस्तान में। We have taken only two examples from a very wide variety of animals and plants that live on the earth. हमने सिर्फ दो ही उदाहरण लिए हैं बहुत चौड़ी प्रजाति एनिमल्स की, जानवरों की और प्लांट्स के पौधों की जो कि अर्थ पर रहते हैं, पृथ्वी पर रहते हैं। In all this variety of organisms, इन सभी वैरायटी ऑर्गेनिजम्स की, इन सभी प्रकार जीवों की, we will find that they have certain features that help them live in the surroundings in which they are normally found. हम पाते हैं कि वे सर्टेन फीचर्स हैं, मीन्स उनके पास सिर्फ विशेषताएँ हैं जो कि उन्हें मदद करती हैं चारों तरफ रहने में जहाँ पर वह पाए जाते हैं, आमतौर पर पाए जाते हैं। The presence of specific features और सर्टेन हैबिट्स, उपस्थिति में स्पेसिफिक फीचर्स मीन्स विशेषताओं में या फिर इन सभी आदतों में, which enable an organism to live naturally in a place is called adaptation. जो कि एनेबल है मीन्स समर्थ नहीं है एक ऑर्गेनिज्म को रहने में नेचुरली प्राकृतिक रूप से एक प्लेस पर, एक जगह पर, जिसे हम एडेप्टेशन कहते हैं, मीन्स अनुकूलन कहते हैं। Adaptation of organisms differ depending on their place of dwelling. अनुकूलन अलग होता है ऑर्गेनिज्म मीन्स अनुकूलन जीवित जानवरों का या जीवों का अलग होता है, वह डिपेंड करता है मीन्स वह, वह निर्भर करता है उनकी जगहों पर, आवास पर, आवास मीन्स रहने की जगह। That is why a fish can not live out of water and a camel can not live in sea. इसी कारण से फिश जो है, मछली जो है, वह रह नहीं सकती है पानी के बाहर और ऊँट समुद्र में नहीं रह सकता है। The place where organisms live in is called habitat. Place जगह जो जहाँ पर ऑर्गेनिजम्स जीवित जीव रहते हैं उसे हैबिटेट कहते हैं, आवास या फिर रहने की जगह कहते हैं। Habitat means a dwelling place, a home. Habitat का मतलब होता है एक आवास जगह या फिर एक घर। The habitat provides food, water, air, shelter and other needs to organisms. Habitat जो रहता है, आवास जो रहता है, वह प्रदान करता है खाना, पानी, हवा, शेल्टर मीन्स रुकने की जगह और दूसरी नीड्स, दूसरी आवश्यकताएं ऑर्गेनिजम्स को, जीवित जीवों को। Several kinds of plants and animals live in the same habitats. बहुत से तरह के प्लांट्स, पौधे और जानवर रहते हैं उसी सेम हैबिटेट में, मीन्स उसी सेम या समान आवास में। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। यह था हमारा part first. Next part will come soon. Bye bye, have nice day.